Welcome to accessible tech centre. इस यूट्यूब चैनल पर आपको स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर यानी कि जॉज और एनवीडीए के साथ मिलती है कंप्यूटर की basic knowledge. So like, share and subscribe to accessible tech centre. अगर आप चाहते हैं इस चैनल की वीडियो सबसे पहले पाना तो नोटिफिकेशन बेल को सेट करिए ऑल पर। Happy accessibility.
Happy नमस्कार, मेरा नाम है सर्वजीत। स्वागत है आपका अपने YouTube channel accessible tech centre में। तो आज हम <clears throat> बहुत ज़रूरी टॉपिक के बारे में बात करेंगे और टॉपिक है कि how to keep up to date our system, यानी कि हम अपने System को कैसे Up To Date रखें। और ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अक्सर हमारे System में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती है और, और कभी स्लो नहीं, कभी स्लो चल रहा है या फिर प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहा है। तो इन सभी चीज़ों का कारण कई बार ये भी होता है कि हम अपने System को update नहीं करते। ओके, तो System को टाइम टू टाइम हमें update कर लेना चाहिए। जब भी उसमें अपडेट्स आए हमें update कर लेना चाहिए, वो चाहे विंडोज़ का update हो या फिर कोई सॉफ्टवेयर के update हो। ओके, तो हम इन तीनों आज हम देखेंगे कि विंडोज़ कैसे update करना है। Then मान लो कि किस कंपनी का आपका लैपटॉप है, जैसे फॉर एग्जांपल कि मेरा लैपटॉप है आसुस कंपनी का। अब आसुस का भी एक ऐप होगा जिसमें कुछ अपडेट्स मिलते हैं आसुस की तरफ से, कंपनी की तरफ से। आपका, आपका कोई होगा, एचपी होगा तो एचपी में होगा। तो इस तरीके से लेनोवो का होगा लेनोवो का, या फिर एसर या फिर डेल, तो जो भी होगा उन उस कंपनी के एक उस कंपनी का एक ऐप होगा जिसमें भी हमें कुछ ना कुछ अपडेट्स मिलते हैं, तो उसको भी update करना चाहिए। इसके अलावा Microsoft store, Microsoft store जो भी हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट के सॉफ्टवेयर्स हैं हमारे System में, वो सारे Microsoft store से update होते हैं। तो हम इन तीनों इन तीनों चीज़ों को देखते हैं एक एक करके। ओके, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं विंडोज़ को कैसे update करना है, कैसे चेक करना है कि विंडोज़ हमारा Up To Date है, है या नहीं। तो आ, इसके लिए हमें चलना पड़ेगा सेटिंग्स में। सेटिंग्स में या तो आप आ, सर्च बॉक्स पे जाइए,
Escape. JAWS 20.
या तो आप विंडोज़ की प्रेस करके सर्च बॉक्स पे जाइए, सेटिंग्स टाइप करिए।
फिर एंटर करिए, देन सेटिंग्स ओपन हो जाएगा, या तो फिर आप शॉर्ट कमांड यूज़ करिए Windows plus I.
Windows I settings. Search box. Find the setting edit. Type in text.
Okay, मैंने विंडोज़ आई प्रेस किया तो ये सेटिंग्स ओपन होके आ गया। अब जैसी सेटिंग्स ओपन होता है सर्च बार फोकस होता है, तो यहाँ पर कुछ नहीं करना, टैब की प्रेस करना है।
Home 1 of 12. To move to an item, press the arrow keys.
अब यहाँ पे लिस्ट आ चुकी है, यहाँ पे अप एंड डाउन एरो से आपको एक्सेस करना है। तो यहाँ से आपको लास्ट में मिलेगा WindowsUpdate, तो या तो डाउन एरो से जाइए एक एक करके, या तो फिर एंड की प्रेस कर देना है।
End. Windows Update 12 of 12.
मैंने एंड की प्रेस किया तो कर्सर एंड में चला गया और सबसे लास्ट में है WindowsUpdate. यहाँ पे एंटर प्रेस करना है। देखिए मैं एंटर प्रेस करता हूँ और यहाँ पर एंटर करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि update करने के लिए ये आप इंश्योर करें आपका सिस्टम इंटरनेट से कनेक्टेड होना चाहिए। ओके, ये मैं आपको स्टार्टिंग में बताना भूल गया। तो आप अपने सिस्टम को इंटरनेट से कनेक्ट रखिए, तभी कोई भी update परफॉर्म होगा। ओके, तो आ, मेरा सिस्टम अभी इंटरनेट से कनेक्टेड है। तो यहाँ पर देखिए
Private Windows Update 12 of 12.
WindowsUpdate पे एंटर किया।
Enter Windows Update. Windows Update. You're up to date. Last check colon today 7:04 p.m.
देखिए जैसे ही मैंने update WindowsUpdate पे एंटर किया तो यहाँ पर इसने बोला कि you are up to date और कब update हुआ उसका डेट भी बता रहा है। ओके, यहाँ पर आप टैब की प्रेस करके जाएँगे तो
Windows Update button 1 of 1. To check for updates button to activate press space bar.
ये चेक फॉर अपडेट्स, यहाँ पर स्पेस बार करेंगे तो ये अपडेट्स को चेक करेगा। मैं स्पेस बार करता हूँ,
Space more options. Get the latest updates as soon as they are available button on to activate press space bar. Checking for updates dot dot dot.
देखिए checking for updates dot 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 इस तरीके से आया। ये थोड़ा थोड़ा सा टाइम लेता है चेक करने में, हालांकि मेरा सिस्टम अप टू डेट है, तो जैसी चेक जो चेकिंग है वो कंप्लीट होगी तो फिर से JAWS अनाउंस करेगा कि you are up to date और फिर उसका डेट बताएगा कब update हुआ है।
Pause updates. Pause for
Okay, check check update पे स्पेस बार करने के बाद देखिए यहाँ पे चेक update नहीं मिलेगा अभी जब तक कि चेक चेकिंग कंप्लीट नहीं हो जाएगा।
Get the latest be among the Windows up Windows Update 12.
देखिए अभी यहाँ पे चेक फॉर अपडेट्स वाला
You're up to date. Last check colon today 7:17 p.m.
देखिए आ गया, थोड़ा सा टाइम लिया लेकिन इसने चेक करके हमें बताया कि you are up to date और अभी का इसने टाइम बताया कि अभी चेक किया गया है। अब देखिए चेक फॉर अपडेट्स आ गया फिर से, टैब की प्रेस करता हूँ,
Windows up check for updates button to activate press space bar.
Check for updates button. इस तरीके से आप अपने विंडोज़ को अप टू डेट रख सकते हैं। अगर यहाँ पे update होगा तो अपडेटिंग वो शुरू हो जाएगी, जैसे ही आप WindowsUpdate पे एंटर करेंगे वैसे ही शुरू हो जाएगा, या तो फिर चेक फॉर अपडेट्स पे स्पेस बार करेंगे एंटर करेंगे तब भी update शुरू हो जाएगा। और ये यहाँ पे चेक फॉर अपडेट्स के बाद,
More options. Be among the first to get to
ये जहाँ मोर ऑप्शन आ रहा है ना, मोर ऑप्शन से पहले और चेक फॉर अपडेट्स के बाद एक लिस्ट आ जाएगी, जो जो आपके पास update होंगे, अवेलेबल होंगे, उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे दिखाएगा। मेरा सिस्टम अभी अप टू डेट है, अदरवाइज आपको यहाँ पे दिखाता मैं। तो चेक फॉर अपडेट्स के बाद एक लिस्ट आ जाएगी, जितने भी अपडेट्स होंगे उनकी update दिखाएगा और वो अपडेटिंग चल रही होगी। ओके, उसमें आपको कुछ नहीं करना, windows update एंटर करते ही update शुरू हो जाएगा, या फिर चेक फॉर अपडेट्स बटन पे स्पेस बार करते ही या एंटर करते ही अपडेटिंग शुरू हो जाएगी। ओके, तो इस तरीके से आपको विंडोज को अप टू डेट रखना है। अभी मैं इसको क्लोज करता हूँ क्योंकि यहाँ पर अपडेट्स नहीं है।
Alt F4. Desktop.
अब मान लो कि मेरा जो लैपटॉप है वो आसस कंपनी का है, तो आसस वाले ऐप में भी मुझे देखना है, तो सर्च पे मैं विंडोज़ की प्रेस करके सर्च पे जाऊंगा।
Search box edit. Type in text.
अब जो आसस का जो ऐप है उसका नाम है my Asus, okay, M Y फिर space A S U S आपको यहाँ पे टाइप करना है। ओके, मैं टाइप करता हूँ,
M Y space A S U S.
देखिए यहाँ पे माई असस आ चुका है,
Best match my Asus app. Press right to switch preview.
ये देखिए आया माई असस। यहाँ पर आपको एंटर प्रेस कर देना है।
Enter. My Asus. My Asus. My Asus.
अब यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे, देखिए
Announcements button to activate press space bar.
announce announcements button,
Copy to clipboard button to activate press space bar.
copy to clipboard,
Screen spurt button to activate press space bar.
एक ये ऑप्शन है,
Hello there, great to have you here. Expand button to activate press space bar.
एक ये, ये वाला ऑप्शन है। इतने ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाएंगे। ये मैं टैब कर रहा हूँ, ओके, टैब या शिफ्ट टैब यहाँ पे प्रेस करना है। फिर आगे देखते हैं,
Announcements button to copy the clipboard button to activate press space bar.
ये कॉपी टू क्लिपबोर्ड बटन बोल रहा है ना, यहाँ पर कर्सर रखने के बाद आपको राइट या लेफ्ट एरो यहाँ पे यूज करना है। लेफ्ट एरो प्रेस करूंगा तो देखिए
System update your system is up dash to dash date. Last check colon 2024 slash 9 slash 16. Check updates button to activate press space bar.
Left arrow किया तो एक बार में ही आ गया System update. राइट एरो करेंगे तो और भी ऑप्शंस आएंगे। देखिए
Copy the clipboard button to activate press space bar.
यहाँ पे कर्सर रखा,
System info button to activate press space bar. Product registration button to activate press space bar. Warranty service Explorer extended warranty packages. Warranty expiration colon 2024 slash 10 slash 28 left parent UTC right parent. Upgrade 1 dash click setting button to activate press space bar. Battery button to activate press space bar. CPU load button to activate press space bar. Memory button to activate press space bar. Hard disk space button to active system diagnosis no problem found last check colon 2024 slash 9 slash 14. 1 dash click diagnosis button to activate press space bar.
यहां से आप अपने सिस्टम को Diagnose भी कर सकते हैं, ये भी करना चाहिए टाइम टू टाइम। ओके, इसके बाद
System update your system is up dash to dash date. Last check colon 2024 slash 9 slash 16. Check updates button to activate press space bar.
यहां से आप स्पेस बार करेंगे तो System update शुरू हो जाएगा।
Copy the system update your system is up dash to dash date. Last check colon 2024 slash 9 slash 16. Check updates button to activate press space bar.
यहां से ये update शुरू हो जाएगा, स्पेस बार करता हूं तो। फिलहाल यहाँ पे ये बोल रहा है your system is up to date.
Space.
अब देखिए,
Announcements button to act.
यहाँ पर अगर update होगा तो टैब की प्रेस करेंगे तो वहाँ पे जितने भी अपडेट्स होंगे उनकी लिस्ट दिखा देगा और वहाँ पे चेक करने के लिए आएगा ऑल। ऑल को चेक करके आप आगे ओके बटन आएगा, ओके कर देंगे तो update शुरू हो जाएगा।
Copy to clip Glide X button. Hello there. Great to have you here.
Okay, तो मेरा System Up To Date है, मैं सब कुछ update करके रखता हूँ और ये आपको भी update करना चाहिए। तो ये मैंने दिखा दिया आपको, ओके, Asus का। अब इसको मैं ऑल्ट प्लस एफ फोर से क्लोज करूँगा। और एक चीज़ और मैंने दिखाया था आपको System Diagnose, वो भी आपको समय समय पे करना चाहिए। ओके, System Diagnose पे स्पेस बार करेंगे तो आगे आपको ऑप्शंस आएंगे Diagnose करने के लिए। तो इसको मैं क्लोज करता हूँ ऑल्ट प्लस एफ फोर से।
Alt F4. Desktop folder. V.
अब हम देखेंगे कि Microsoft store से कैसे सॉफ्टवेयर्स को Up To Date करना है। तो विंडोज़ की प्रेस करके मैं सर्च पे जाऊंगा।
Search box edit. Type in text.
यहाँ पर आप टाइप कर दीजिए Microsoft store, okay, या फिर केवल स्टोर टाइप करने से भी आ सकता है, देख लेते हैं आप, जैसा भी आए आप कर लेना। मैं स्टोर टाइप करता हूँ,
S T O R E Microsoft Store System. Press right to switch preview. Sarvjeet.singh90 at gmail.com. Microsoft Store System.
Microsoft store आया, यहाँ पे एंटर।
Enter Microsoft Store. Microsoft Store button.
अब देखिए जैसे ही ओपन होता है Microsoft store,
Search. Search edit. Suggestions colon 5. Type in text.
एक बारी टैब प्रेस करेंगे तो सर्च आएगा। फिर टैब की प्रेस करता हूँ मैं,
User profile button to activate. Press space bar.
ये यूज़र प्रोफाइल जिसके नाम से आ, ये रजिस्टर्ड है विंडोज़, उसका प्रोफाइल यहाँ पे दिखाएगा।
Home 1 of 6. To move to an item, press the arrow keys.
फिर से टैप किया तो देखिए एक लिस्ट आ गई है जिस, और इस लिस्ट में पहला है होम, पहला ऑप्शन। अब डाउन एरो से जाना है यहाँ पे आपको लाइब्रेरी पे, Apps, Gaming,
Apps 2 of 6. Gaming 3 of 6. Arcade 4 of 6. Entertainment 5 of 6. AI Hub 6 of What's new 1 of 2.
मैं डाउन एरो प्रेस कर रहा हूँ।
Library updates available 2 of 2.
देखिए लाइब्रेरी पे जैसी कर्सर रखा इसने बोला अपडेट्स अवेलेबल, यानी यहाँ पर मेरा update है। तो करना क्या है, लाइब्रेरी पे एंटर करना है।
What's new? Library updates available 2 of 2.
Enter करता हूँ मैं।
Enter library updates available. Updates and downloads. Get updates button to activate. Press space bar. Box game bar plugin update available. More options button to activate. Press space bar.
अब देखिए यहाँ पर जितने भी अपडेट्स हैं उनकी लिस्ट आ चुकी है।
Narr- box game bar narrator extension dash excel. Something happened on our end dot dot 1 of 6.
यहाँ पे डाउन एरो प्रेस करना है। चलिए पहला है नरेटर एक्सटेंशन, जो पहला है।
Dot narrator.
अब पहला जो update है उस पर कर्सर रखने के बाद आप शिफ्ट टैप करिए। मैं शिफ्ट टैप करता हूँ, देखिए
Get updates button to activate.
Press space bar.
यहाँ पे स्पेस बार करेंगे तो जितने भी अपडेट्स हैं वो भी आ जाएँगे। वो update जो जितने भी अपडेट्स होंगे वो आपको दिखा देगा। वैसे लाइब्रेरी पे एंटर करते ही लिस्ट आ गई update की, अगर नहीं आता उसकी लिस्ट तो आप यहाँ पे गेट अपडेट्स पे एंटर या फिर स्पेस बार करेंगे। एक बार और शिफ्ट टैप करते हैं।
Update all button to activate press space bar.
यहाँ पे अगर स्पेस किया तो सारे अपडेट्स होने शुरू हो जाएँगे। ओके, अपडेटिंग शुरू हो जाएगी। तो अब यहाँ अभी एक, एक और चीज़ और दिखाता हूँ मैं आपको।
Get updates.
मैं टैब प्रेस करता हूँ।
Narrator extension.
अभी हम लिस्ट में आ चुके हैं जो अपडेट्स मेरे पास अवेलेबल हैं। देखिए क्या क्या है, मैं यहाँ पे डाउन एरो करना है।
Xbox Game Bar plugin update available. 2 of 6.
ये देखिए
Intel Registered Graphics Command Center update available. Xbox Live and Dash Game Experience update available. 4 of 6. Microsoft People update available. 5 of 6. Mail and Calendar update available. 6 of 6.
छह अपडेट्स मेरे पास हैं। ओके,
Home.
अब देखिए
Mike Narrator extend.
वैसे तो मैंने आपको दिखाया update ऑल पे करेंगे तो update सारे ऐप update होने शुरू हो जाएँगे। अदरवाइज अगर आप एक एक करना चाहते हैं update तो जिसको भी update करना है, मान लो
Xbox Intel Registered Graphics Command Center update available. 3 of 6.
मान लो ये वाला सॉफ्टवेयर है, इसको मैं update करना चाहता हूँ, तो डाउन एरो से या अप एरो से आपको यहाँ पे आना है, then एक बारी टैब की प्रेस करना है।
Update button to activate press space bar.
देखिए update button, update button पे आप स्पेस बार करेंगे तो ये update होना शुरू हो जाएगा। ओके, इस तरीके से सारे सॉफ्टवेयर में जाके देखेंगे। एक बार मैं फिर से शिफ्ट टैप करता हूँ अगले सॉफ्टवेयर में जाने के लिए।
Intel Registered Graphics Command Center update available. 3 of 6.
Shift tap किया, लिस्ट में आ चुके हैं हम फिर से। अब अगेन मैं डाउन एरो या फिर अप एरो करूंगा।
Xbox Live and Dash Game Experience update available. 4 of 6.
चलिए मैंने डाउन एरो किया तो एक गेम का सॉफ्टवेयर है, यहाँ पे कर्सर रखा, then फिर से टैब की प्रेस करना है,
Update button to activate press space bar.
Update button. इस तरीके से यहाँ पे स्पेस बार करूंगा तो अपडेटिंग स्टार्ट हो जाएगी। Okay, मैंने शिफ्ट टैप किया तो फिर से हम लिस्ट में आ चुके हैं।
Xbox Live and Dash Game Ex.
Okay, चलो मैं इंटेल वाले को update करता हूँ।
Intel Registered Graph.
यहाँ पे इंटेल पे कर्सर रखा और टैब की प्रेस करूंगा,
Update button to activate press space bar.
Update पे स्पेस बार।
Space install started. Download and install app updates by clicking quote get updates quote narrator extension dash XL something happened on our end dot dot 105.
तो देखिए यहाँ पर डाउन एरो करता हूँ मैं,
Intel Registered Graphics Command Center downloading 2 of 6.
देखिए डाउनलोडिंग दिखा रहा है,
Intel Registered Graphics Command Center installing 2 of 6.
Download भी हो गया और अब अब इंस्टॉल हो रहा है। ओके, और डिपेंड करता है कि इंटरनेट की स्पीड कैसी है।
Narrate Intel Registered Graphics Command Center installing 2 of 6. Install completed. Download and install app updates by clicking quote get updates quote narrator extension dash XL something.
देखा जॉर्ज ने अनाउंस किया इंस्टॉल कंप्लीटेड। तो इस तरीके से आप विंडोज़ को update कर सकते हैं और जिस कंपनी का आपका System है उस कंपनी का ऐप, उस कंपनी के ऐप के थ्रू आप update कर सकते हैं और Microsoft के जितने भी सॉफ्टवेयर्स हैं वो सब आप Microsoft store से update कर सकते हैं।
ओके, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें, अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर ड्रॉप करें। चैनल को पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Practice file and other updates के लिए आप फॉलो कर सकते हैं accessible tech centre का व्हाट्सएप चैनल। लिंक मिलेगा आपको चैनल के अबाउट सेक्शन में। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.